तो ओपो ने न्यू स्मार्टफोन का लीक कर दिया है और ओपो का न्यू स्मार्टफोन आने वाला है और स्मार्टफोन का ना में ओपो K5 अब इसमे इतना एक्साइटमेंट वाली क्या बात है हर साल तो इतने सारे फोन आते हैं इस बार ओपो ने सिरियसली कमाल कर दिया क्यो तो कि OPPO इस बार मात्र में से 16,000 में Snapdragon 730G quad camera 8GB RAM का option देने वाला है अपना new OPPO K5 पे तो बिना कैसे देरी के चलो इस वीडियो को start करते हैं तो इसके launch date की बात क्या है तो ऐसा बिडिक्ट किया जा रहा है कि यह phone आपको अक्टूबर से नवंबर के बीच में आपको मिल जाएगा इस phone में Android 10 का support होगा यह dual SIM support करेगा dual 4G के इस phone के thickness की बात क्या है तो 8.6 mm का होगा इस phone की weight की बात क्या है तो 180 से लेकर 190 gram के बीच में हो सकता है इसका screen की बात क्या है तो 6.4 inches का आपको screen मिलेगा 1080 x 2340 pixels आपको मिलेगा 403 ppi and super amoled display भी आपको इस phone में मिलेगा इसके आप performance के बारे में बात करें इसमें आपको qualcomm snapdragon 730g वाला प्रोसेसर मिलेगा जो की 2.2 GHz पे होगा cryo 470 का and इसमें hexa core होगा 1.8 GHz का जो की cryo 470 का होगा यह 64 bit प्रोसेसर इसमें Android 618 वाला GP होगा 8GB RAM 128 GB storage plus 256 GB storage भी होगा इसके rear camera के बात करें तो quad camera होगा जो कि 64 plus 8 plus 2 plus 2 का आपको मिलेगा इसके अगर aperture की बात करें तो 64 MP जो होगा वो 1.8 aperture के साथ होगा LED flash, exposure control, ISO control, continuous shooting, high dynamic range, HDR mode, dual zoom, digital zoom, auto flash, face detection, tap to focus जैसे सारे एक साथ हैं इसमें आपको 32 MP का selfie मिलेगा जिसका aperture app 1.7 होगा इसके charger की बात किया जाया और बैटरी की बात किया जाया तो इसमें आपको 4,100 mAh की बैटरी मिलेगे जो की fast charger सपोर्ट करेंगा Superbook 4.0 तो हाँ यही था इस phone का कुछ specifications and main highlight और यह phone 15-16000 के बीच में और तो प्रवाइट करेंकर तो यह बहुत ही अच्छा deal है तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद है तो लाइक करें मेरे चैनल को लाइक करें वीडियो तो सब्सक्राइब करें थाक्स पर वाचिंग